भारत में मंकीपॉक्स का खतरा बढ़ता जा रहा है। देश में अब तक नौ केस सामने आ चुके हैं। मंकीपॉक्स को लेकर अब तक जो केस सामने आए हैं, उनमें से ज्यादातर केस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ही फैले हैं। डॉक्टर राजीव जयदेवन की माने तो ये सभी मामले गे या बाइसेक्सुअल लोगों में देखने को मिल रहे हैं, जिनके एक से ज्यादा सेक्स पार्टनर रहे हैं।
इस साल का दुनिया भर के आंकड़ों के मुताबिक ये स्थापित हुआ है अभी तक कि ज़्यादातर case, majority of cases gay और बाइसेक्सुअल कम्युनिटी में फैला हुआ है। जैसे एमएसएम या men having sex with men का कैटेगरी यूएस और यूके में 99 परसेंट निन्यानवे फीसदी लोग इसी कम्युनिटी से जुड़े हुए हैं। हमें ये सोचना है कि क्यों ये कम्युनिटी में ज़्यादा वायरस फैलता है, क्योंकि ये वायरस तो एक स्लो स्प्रेडिंग डिजीज है, तो आसानी से नहीं फैलता है, लेकिन इट इज़ पॉसिबल कि अनडायग्नोस्ड मामले india में भी हो सकते हैं। अभी तक बहुत बड़ी आबादी में इसे फैलने का आशंका कम है।
दिल्ली में आने वाले चारों केसेस का ट्रीटमेंट कर रहे डॉक्टर सुरेश कुमार ने मंकीपॉक्स के मरीजों के इलाज के साथ इसके सिम्टम्स की पूरी जानकारी दी।
देखिए, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि मंकीपॉक्स क्या है। मंकीपॉक्स एक जूनोटिक डिजीज़ है, वायरल डिजीज़ है, जो कि पहले सबसे पहले अफ्रीका में देखने को मिला। अफ्रीका के बाद ये 50 से ज़्यादा कंट्रीज में फैल। सो ये एक जूनोटिक डिजीज़ है, वायरल डिजीज़ है, एक डीएनए वायरस है जो कि चिकन पॉक्स से मिलता जुलता वायरस है। और ये जो वायरस है मेनली स्किन में प्रॉब्लम ज़्यादा करता है। इसके साथ साथ पेशेंट को वीकनेस हो सकता है, बदन में दर्द हो सकता है, वायरल निमोनिया हो सकता है, सिर दर्द हो सकता है और उसको कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। ये उन लोगों में ज़्यादा होता है जिसका इम्यूनिटी कमज़ोर है।
एक्सपर्ट की माने तो भारत में लोग शर्म की वजह से टेस्ट कराने से हिचक रहे हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक लोगों को मल्टीपल सेक्स पार्टनर बनाने से बचना चाहिए।
क्योंकि सच करीब से दिखता है।